Nepal और चीन की लिपुलेख में भारत को बड़ा धोखा देने की तैयारी, सैटेलाइट तस्वीरों से हुआ बड़ा खुलासा। वहीं तुर्की को मिला बड़ा खजाना। तो ईरान और वेनेजुएला में पक रही है खिचड़ी, जो अमेरिका को दिलाएगी गुस्सा। और सबसे बड़ी खबर, उत्तर कोरिया में आया बड़ा बदलाव, चीन के लिए नहीं है सही। सन की तानाशाह की बहन अब लेंगी चीन से बदला। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जिस तरह से ब्रिटेन ने एक समय अपने साम्राज्यवादी नीतियों का विस्तार कर रखा था, उसी तरह आज चीन कर रहा है। अब चीन ने Nepal के साथ मिलकर भारत को बड़ा धोखा देने की तैयारी करी है और Nepal भी कहीं ना कहीं इसमें बहुत ज़्यादा शामिल है। भारत के रिश्ते इन दिनों चीन और Nepal के साथ कुछ खास नहीं चल रहे। हालांकि दोनों ही देश सामने से तो शांति की बात करते हैं, लेकिन चीन ने फिर से ऐसा कुछ कर दिया है जिससे उसके ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स का दावा है कि लिपुलेख में चीन ने मिसाइल तैनात करने के लिए साइट का निर्माण कार्य शुरू कर दिया है। इस दावे को अब सामने आई सैटेलाइट तस्वीरों के कारण बल भी मिल रहा है। लिपुलेख वही इलाका है जिसे लेकर भारत और Nepal के बीच अभी विवाद गरमाया हुआ है। ओपन सोर्स इंटेलिजेंस ने सैटेलाइट तस्वीरें जारी की हैं, जिनमें दिख रहा है कि लिपुलेख के पास में ट्राई जंक्शन एरिया में चीन ने न सिर्फ सेना की तैनाती करी है, बल्कि मिसाइलों के ठिकानों के लिए निर्माण कार्य की भी तैयारी कर रहा है। इस इलाके में 100 किलोमीटर की स्कैनिंग से पता चलता है कि वहां चीन की आर्मी एक्टिव है। यहां सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल के लिए साइट का निर्माण मानसरोवर झील के पास किया जा रहा है। चीनी सेना यहां सैन्य तैयारी कर रही है। यहां मई 2020 से ही इंफ्रास्ट्रक्चर और रिहायश के लिए तैयारी की जा रही है। लिपुलेख इलाका भारत, Nepal और चीन की सीमाओं को मिलाने वाली जगह है, जो पिछले दिनों से काफी चर्चा में है। पिछले दिनों जानकारी के मुताबिक चीन ने लिपुलेख में अपनी सेना तैनात की है और उसने सैनिकों की एक बटालियन मतलब 1000 से ज्यादा जवान लिपुलेख के पास तैनात कर दिए हैं। हालांकि रणनीतिक तौर पर लिपुलेख बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन भारत के साथ इस क्षेत्र में भी बढ़त है। भारत के पास ऊंचाई वाला हिस्सा है, जिसकी वजह से लिपुलेख में रणनीतिक तौर पर भारत चीन के तैयारियों को धत्ता बताने के लिए तैयार रहेगा। वहीं दूसरी तरफ तुर्की के अर्दोगन को मिल गया है एक खजाना।
जिसकी वजह से फूले नहीं समा रहे अर्दोगन। तुर्की को काला सागर में प्राकृतिक गैस का बड़ा भंडार हाथ लगा है। तुर्की के गैस भंडार के खोज अभियान से जुड़े लोगों ने यह जानकारी ब्लूमबर्ग को दी है। तो वहीं तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन ने भी इसको लेकर संकेत दिए हैं। उन्होंने कहा था कि शुक्रवार को देशवासियों को खुशखबरी देंगे। अर्दोगन ने कहा है कि इस खुशखबरी से देश में एक नए युग की शुरुआत होगी। हालांकि भूमध्य सागर के विवादित जल क्षेत्र में ऊर्जा के भंडार की खोज जारी रखने की वजह से यूरोपीय यूनियन और तुर्की के बीच विवाद और गहरा गया है। तुर्की के राष्ट्रपति इस ऐलान के बाद डॉलर के मुकाबले तुर्की की मुद्रा लीरा में उछाल देखने को मिला। जब से अमेरिका ने ईरान के चार तेल टैंकर को पकड़ा है, तब से ईरान और अमेरिका के बीच रिश्ते में कड़वाहट और भी बढ़ गई है। और अब जो खबर आ रही है वो डोनाल्ड Trump को सचमुच गुस्सा दिलाने वाला है। बात दरअसल यह है कि ईरान ने अपने दो मिसाइलों का परीक्षण करा है और कहा है कि यह सतह से सतह पर मार करने वाली क्रूज मिसाइलें होंगी। एक को उन्होंने कासेम सुलेमानी का नाम दिया है और दूसरे को अबू मेहदी का। वैसे इनकी रेंज 1400 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर है, लेकिन अमेरिका और ईरान के बीच तल्ख रिश्तों की वजह यह नहीं है। वजह यह है ईरान इन मिसाइलों को बेचने वाला है वेनेजुएला को। वैसे आपको बता दें, वेनेजुएला की आर्थिक स्थिति इस वक्त बहुत ही खराब है। वहां के अधिकांश लोग अपने घर के लिए खाने के ईंधन भी जुटा नहीं पा रहे हैं। वेनेजुएला से काफी लोग भाग भाग कर कोलंबिया में जाकर बसे हुए हैं। दुनिया में 50 ऐसे देश हैं जो वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मादुरो को राष्ट्रपति नहीं मानते हैं, क्योंकि वे एक तानाशाह हैं और दुनिया उन्हें एक तानाशाह के रूप में ही देखती रही है। ऐसे में जब खाने को अनाज की कमी है, जलाने को ईंधन की कमी है, तो वेनेजुएला आखिर हथियार ईरान से क्यों खरीद रहा है? तो आपको बता दें, ऐसा कहा जा रहा है कि तानाशाह अपनी गद्दी बचाने के लिए, विरोधियों को कुचलने के लिए ईरान से हथियारों को खरीद रहा है। वैसे तो वेनेजुएला और ईरान दोनों पर ही प्रतिबंध लगे हुए हैं। इससे पहले वेनेजुएला रूस और चीन से हथियारों को खरीदता था। आखिरकार अब चीन और उत्तर कोरिया के बीच होगी भिड़ंत। उत्तर कोरिया में आया बड़ा परिवर्तन और यह परिवर्तन चीन के लिए सही नहीं है। उत्तर कोरिया के supreme leader Kim Jong Un की बहन किम यो जोंग देश की दूसरी सबसे ताकतवर लीडर बन गई हैं। दक्षिण कोरिया की जासूसी एजेंसी का दावा है कि उन्हें यह जिम्मेदारी उनके भाई किम जोंग के द्वारा दी गई है।
किम जोंग उन के पास अभी भी पूरी ताकत है, लेकिन उन्होंने अपने ऊपर दबाव कम करने के लिए कई अहम जिम्मेदारियां अपनी बहन को दे दी है और ऐसा कहा जा रहा है इसका ऐलान नेशनल असेंबली में भी किया गया है। कहा जा रहा है कि किम की बहन अब मुख्य तौर पर नॉर्थ कोरिया की अंतर्राष्ट्रीय नीति को देखेंगी। यही है खास खास बात यह है कि अंतर्राष्ट्रीय नीति में अब जो भी निर्णय लेना होगा वह किम की बहन लेंगी। खासकर अमेरिका और दक्षिण कोरिया से रिश्तों को बेहतर करने के लिए भी वो ही जिम्मेदार होंगी और चीन को रोकने के लिए भी। हालांकि किम जोंग उन के पास अभी भी पूरी तरह से सत्ता बरकरार है, लेकिन वो कुछ ताकतें धीरे-धीरे अपने दूसरे करीबी लोगों को दे रहे हैं। किम यो 2007 में कोरियन वर्कर्स पार्टी से जुड़ी थी, तब उनके पिता जिंदा थे। हाल के दिनों में उन्हें अपने भाई के कार्यकाल में उसकी राइट हैंड मानी जाती रही हैं और महत्वपूर्ण पदों पर काम कर चुकी हैं। लेकिन चीन के साथ किम की बहन का 36 का आंकड़ा है। बात दरअसल यह है कि चीन ने हाल के दिनों में उत्तर कोरिया में अपने उत्पात को और भी ज़्यादा बढ़ा दिया है, खास तौर पर ऐसे समय में जब चीन जानता है कि किम की तबीयत ठीक नहीं है। बात दरअसल यह है कि मछलियां पकड़ने के लिए उत्तर कोरिया के क्षेत्र में बराबर चीन की नौकाएं जाती हैं और कुछ पैसे देकर मछलियों का गैर कानूनी तरीके से ज-, लेकिन इस बार जब उत्तर कोरिया के नावों ने चीन के मछुआरों को रोकने की कोशिश करी तो चीन के मछुआरे, जो कि चीन की आर्मी के सह पर काम करते हैं, उन्होंने उनकी नौकाओं को डुबो दिया, जिसमें से करीब 10 से 12 लोग गायब हो गए हैं और नौकाएं भी छत-विछत मिली हैं। इसके बाद से उत्तर कोरिया के अंदर तनाव बढ़ गया है। हालांकि इस तनाव को कम करने के लिए चीन के तरफ से कोई बड़ा मंत्री या अधिकारी उत्तर कोरिया जाने की संभावना बताई जा रही है, लेकिन उत्तर कोरिया ने भी अब चीन को अपना दुश्मन मानना शुरू कर दिया है।